वाकिंग टूर आफ गोवा यस आप लोग सही सुन रहे हैं आपको इस चैनल पर गोवा के सभी बीचों का वाकिंग टूर मिलेगा जहां पे आप अच्छे अच्छे नए नए अमेजिंग एंड इंटरिस्टिंग विउ देख सकते हैं तो इसी को दिखाने के लिए गोवा की डे लाइफ दिखाने के लिए गोवा का विउ दिखाने के लिए मैं आ गया हूं गोवा के बहुत ही फेमस बीच जिसे रसियन बीच कहा जाता है और इसका ओरिजनल नाम अरंबोल बीच है तो आज आप देखेंगे अरंबोल बीच वाकिंग टूर मेंस वाकिंग टूर आफ अरंबोल बीच गोवा तो चलिए आज का वीडियो सुरू करते हैं और आपको बता सभी बीचों का walking tour इस चैनल पर मिलने वाला है जहां पर एक बीच का कम सी कम 5-6 walking tour मिलेगा so that आपको गोवा के बारे में सारी जानकारी मिल जाए और आपके जो भी doubt है वो सारे clear हो जाएं तो ये देख सकते हैं ये है आज afternoon गोवा के अरंबुल बीच में और जो ही दिख रही है उस हील के पीछे है स्वीट वाटर लेक आफ रंबुल बीच या फिर यह कहसकते हैं गोवा की स्वीट वाटर लेक जिसे कुछ लोग सीक्रिट लेक भी बोलते हैं और सीक्रिट लेक क्यों कहा जाता है मैं आपको निक्स्ट वीडियो में बताऊंगा लेकिन अभी लगबग चार बच गए हैं और दोपहर का समय है और साम होने वाले हैं आप देख सकते हैं बीच का महोर कैसे बीडेशी लोग इंजोई कर रहे हैं और यहां पे आपको रस्यन के साथ साथ अन देशे सुआये हुए टूइश भी मिल जाएंगे और यह बिक्नी बीच भी कहा जाता है अगर बात की जाए तो बिक्नी बीच आफ गोवा क्योंकि यहां पे सारे बिडेशी रहते हैं और इंडियन लोग की मात्रा लगभग ना के बराबर रहती है जैसा कि आप देख सकते हैं इसलिए इंडियन लोग लगभग ना के बराबर रहते हैं इसलिए इंडियन लोग लगभग ना के बराबर रहते हैं तो मतलब गोवा का ये रसियन वीच अरंबोल वीच जो है महाराष्टा बॉर्डर में स्थित है और पंजिम सिटी जो की गोवा की राजधानी है उससे दूर होने के कारण इंडियन टूरिस्ट नहीं आते हैं और रसियन टूरिस्ट की भरमार यहां पर सालो साल पूरे साल ब करके पूछ सकते हैं तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई थिंक्यू फॉर वाचिंग